देश में इस साल सोयाबीन की खेती के रकबे और उत्पादन में कमी आ सकती है, क्योंकि जो प्रमुख सोयाबीन उत्पाद राज्य महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश है, इन राज्यों के किसान अब सोयाबीन की खेती को छोड़कर दाल और मक्के की खेती को अपना रहे हैं। उनका रुझान दाल और मक्के की खेती की तरफ बढ़ रहा है। बता दें कि सोयाबीन एक महत्वपूर्ण खरीफ फसल है। मध्य भारत में मानसून के प्रसार के साथ ही प्रमुख सोयाबीन उत्पादक क्षेत्रों में तिलहनी फसल सोयाबीन की बुवाई लगभग लगभग पूरी हो चुकी है। भारतीय सोयाबीन उत्पादक संघ के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर डीएन पाठक ने कहा कि इस साल हम सोयाबीन के रकबे में गिरावट की उम्मीद कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि सोयाबीन के रकबे में गिरावट की प्रमुख वजह है कि किसान इसकी खेती से अब दूरी बना रहे हैं। अब किसानों का झुकाव मक्के और दलहनी फसलों की खेती की तरफ हो रहा है, क्योंकि पिछले साल किसानों ने मक्के की खेती में अच्छी कमाई की थी, जबकि दाल की कीमतें हमेशा ही अच्छी बनी रहती है। लेकिन सोयाबीन की कीमतों में लगातार गिरावट आ रही है और यह न्यूनतम समर्थन मूल्य से भी नीचे बिक रहा है। इसकी कीमत MSP से भी नीचे चली जा रही है। इसलिए किसान भी यह सोचकर मक्के और दाल की खेती कर रहे हैं कि उन्हें इनकी खेती करने से सोयाबीन से अधिक कमाई होगी। सोयाबीन की खेती के रकबे में गिरावट आने का जिक्र करते हुए डीएन पाठक ने कहा कि मध्य प्रदेश के अधिकांश किसानों का झुकाव सोयाबीन छोड़ने के बाद मक्के की खेती की तरफ हो रहा है, जबकि महाराष्ट्र के किसान सोयाबीन को छोड़कर अधिकतर दलहनी फसलों और कपास की खेती कर रहे हैं। देश में सोयाबीन की खेती के कुल रकबे की जानकारी को लेकर भारतीय सोयाबीन उत्पादक संघ एक सर्वे करा रहा है। उम्मीद की जा रही है कि सर्वे की रिपोर्ट अगले कुछ सप्ताह में सामने आ जाएगी, उसके बाद स्पष्ट आंकड़ों का पता चल पाएगा। Bureau report, Market Times TV.